हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार दोस्तों। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सब लोग बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। तो आपकी तैयारी को दुगना करने के लिए मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट सीरीज। ये टेस्ट सीरीज एक आम टेस्ट सीरीज नहीं है, बल्कि आज की इस टेस्ट सीरीज में मैं आप लोगों को बात करने वाला हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से तैयारी करने के तरीके के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भाई नए लॉज आ चुके हैं और बच्चा नए लॉज को कैसे तैयार करे इसको लेकर काफी परेशान है, क्योंकि उसको नए लॉज पर प्री के क्वेश्चन मिलते ही नहीं है। जहां वो देखता है तो पुराने प्री के क्वेश्चंस में सेक्शन बदलकर उससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इस तरीके की जो क्वेश्चंस हैं वो बच्चे की तैयारी को आगे नहीं लेकर आ पा रहे। क्यों? क्योंकि वही क्वेश्चन उसके तरीके से रिपीटेटिवली उसके सामने आते जा रहे हैं। तो इसलिए हम लोगों ने आप लोगों के लिए अलग से स्पेसिफिकली जो बीएनएस है, बीएसए है या फिर अदर लॉज हैं, उसमें जो नए क्वेश्चन अगर आप अटेम्प्ट करना चाहते हैं जो कि आने वाले टाइम में judiciary में पूछे जा सकते हैं, तो उसी के लिए आप लोगों के लिए एक स्पेशल टेस्ट सीरीज लॉन्च की जा रही है। जैसा कि आप लोग मेरे पीछे देख सकते हैं, यहां आप लोगों से बात की जा रही है full length mock test series के बारे में। ये सिर्फ एक सिंगल टेस्ट नहीं बल्कि टेस्ट सीरीज है जो कि आप लोगों से हर हफ्ते टेस्ट लिया जाना है। और ये भी मैं आप लोगों को बता दूं कि भाई इसके लिए हम आप लोगों से एक भी पैसा चार्ज नहीं करने वाले, यानी कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए अवेलेबल होगी। डेट शीट भी आप लोगों को मिल जाएगी कि भाई किस किस वीक में कब कब टेस्ट होना है, तो इसके लिए आप अच्छे से अपने आप को प्रिपेयर कर सकें। भाई जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यूपी का पेपर आने वाला है, बिहार का पेपर आने वाला है, बाकी बाकी सारी चीजों के बारे में अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो इसलिए बच्चे ना नए नए क्वेश्चंस ढूंढने की कोशिश करता है कि यार मैं अपनी तैयारी को और अच्छा कैसे करूं, मुझे कैसे पता चले कि मेरी तैयारी अच्छी चल रही है या नहीं चल रही है। तो मैं आप लोगों से बोलूंगा, आप लोगों की तैयारी को कंटिन्यू करने के लिए, क्योंकि ये जो है ना, ये जो फेज है जब नोटिफिकेशन अभी आने वाला होता है और बच्चा एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन में लगा हुआ है, तो जो बच्चे ऑलरेडी सिलेबस कवर कर चुके हैं या जो बच्चे सिलेबस पढ़ रहे हैं उनके मन में एक डाउट बना रहता है कि यार मेरी तैयारी अभी हुई है या नहीं। तो इस तैयारी को चेक करने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है कि आप मॉक टेस्ट देकर देखें। और मॉक टेस्ट वो नहीं जहां आप लोग रेगुलर बेसिस पर वही क्वेश्चन रिपीटेटिवली करते हुए देख के थक चुके हैं। ये टेस्ट सीरीज है बिल्कुल नए क्वेश्चन पर बेस्ड। पुराने वाले घिसे पिटे क्वेश्चन का पैटर्न का तरीका बदल चुका है। भाई आप लोगों ने अगर देखा हो राजस्थान का पेपर एकदम बिल्कुल पैटर्न चेंज हो गया। तो इसी नए पैटर्न के बेसिस पर आप लोगों से ये सारे नए क्वेश्चन बनाए गए हैं। पहली बात, सारे नए लॉस पर क्वेश्चन है। इसके अलावा जो सीपीसी, एसआरए, कॉन्स्टिट्यूशन, सारे लॉस को कवर करते हुए ये पेपर आप लोगों के साथ बनाया गया है।
आप लोग देख सकते हैं भाई ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर यानी कि कल के दिन से ये टेस्ट सीरीज आप लोगों के साथ स्टार्ट की जा रही है। Full Length Mock Test है, फिर से बता दूं एक भी पैसा देने की आप लोगों को जरूरत नहीं है। भाई आप लोग देख सकते हैं कि ये इंग्लिश लैंग्वेज में आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दो घंटे का पेपर होगा, दस बजे से बारह बजे तक। टेस्ट का टाइम आप लोग देख सकते हैं भाई दस बजे से बारह बजे तक है। साथ ही आप लोगों से यहां जो पेपर है वो सिविल और क्रिमिनल लॉ पर है। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर को है, ट्वेंटी एट्थ ऑफ सितंबर को है, fifth of October, twelfth of October, nineteenth of October, twenty sixth of October और सेकेंड ऑफ नवंबर। इस तरीके से आप लोगों से हर वीक आप लोगों को एक टेस्ट देने का मौका मिल रहा है ताकि आप लोग जान पाए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। इसके साथ साथ ना जब आप लोग प्री का पेपर देकर आते हैं तो क्या होता है, बहुत सारी बार वो एक आजकल ना एक इंस्टा पे रील चल रही है, जब बच्चा पेपर देकर आया तो गजनी में आमिर खान का वो वाला रूप दिखाया जाता है जब वो संजय सिंघानिया था। वहीं दूसरी तरफ वो वाला रूप दिखाया जा रहा है जब वो ढूंढ रहा है कि कहां गई आंसर की, इसके पेपर पलट रहा है कि मेरे आंसर्स कहां गलत हो गए। तो आजकल जो है वो बच्चों के साथ ये चैलेंज एक्चुअल में आ रहा है कि बच्चा सोच के जाता है कि मैं तो सही आंसर लगा कर आया हूं, पर आंसर की जाती है तो आंसर गलत हो जाते हैं और बच्चा उस आंसर की में ऑप्शन लिखा होता है ए बी सी डी, तो उसके बेसिस पर यह भी नहीं जान पाता कि मेरा आंसर ये क्यों गलत हुआ, मुझे तो सही आंसर ये लगा था। तो इसीलिए आप लोगों के लिए ये टेस्ट सीरीज ना एक नॉर्मल टेस्ट सीरीज नहीं है। मतलब जहां आप लोगों को मैंने ए बी सी डी बता दिया कि भाई फर्स्ट का सेकंड वाला आंसर हो गया, थर्ड वाला आंसर हो गया, ऐसा नहीं है। इस टेस्ट सीरीज में आप लोगों को मैंने कहा तैयारी डबल करने का तरीका छुपा है। कैसे छुपा है? जैसे कि फॉर एन एग्जांपल मैं आप लोगों के सामने ये क्वेश्चन दिखा रहा हूं। भाई यहां अगर आप लोग इस क्वेश्चन को देखोगे तो आप लोगों को इसमें पता चलेगा, जैसे कि ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा रहा है भाई रजिस्ट्रेशन एक्ट पर क्वेश्चन है। भाई रजिस्ट्रेशन एक्ट में ये क्वेश्चन पूछ लिया कि माइनर टर्म में इसमें से कौन सी चीज इंक्लूडेड है। तो एक तो क्वेश्चन हो गया आप लोगों के साथ, उसके बाद यहां आप लोगों से नेक्स्ट पॉइंट पर आंसर बता दिया। तो ये आंसर तो आप लोगों को पेपर में भी मिल जाता है, मगर क्या इससे मेरी प्रिपरेशन अच्छी हो पा रही है? आंसर इज नो, क्योंकि मुझे नहीं पता चला कि मैं किस बेसिस पर इसका आंसर लगाकर आया। हो सकता है मैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ने के बाद रजिस्ट्रेशन के क्वेश्चन का आंसर लगाकर आ गया, हो सकता है आंसर तो सही हो गया, मगर क्या मेरी तैयारी अच्छे से हो पाई, क्या मैं सही सोच के साथ आंसर को क्लिक कर पाया? भाई देखो बेसिस जो है ना, आज तुक्का लग सकता है, अगला प्री देने का मौका लगा और पता चला तुक्का नहीं लगा तो, तो इसलिए जरूरी है तैयारी इस तरीके से करना कि जब आप ऑप्शन सिलेक्ट कर रहे हो तो आप श्योर हो कि ये पॉइंट इस पर्टिकुलर सेक्शन में इस रेफरेंस में लिखा हुआ है।
तो इसलिए आपने क्वेश्चन देखा, आंसर देख लिया, मगर इसकी रीजनिंग क्या है ये भी आपको पता होनी चाहिए। तो भाई आप लोगों के लिए इस तरीके से आप लोगों को आंसर की मिलेगी। भाई जब आप पेपर दे लोगे तो आप लोगों को इस तरीके से आंसर की मिलेगी कि भाई सेक्शन 2 क्लॉज 8 में रजिस्ट्रेशन एक्ट में आप लोगों को माइनर बताया गया है, माइनर के किस पॉइंट पर एम्फेसाइज किया गया है। तो इस तरीके से आप लोगों को एक डिटेल्ड आंसर की मिलने वाली है ताकि आप लोग अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से कर सको। जैसे कि मैं आप लोगों को इस पॉइंट पर और बता दूं भाई, जैसे कि ये नया लॉ आया है भारतीय न्याय संहिता पर, तो ये भारतीय न्याय संहिता पर आपसे हर्ट पर क्वेश्चन पूछ लिया। भाई ये आप लोगों के सामने ऑप्शन आ गए हर्ट पर, उसके बाद ये आप लोगों के सामने करेक्ट आंसर आ गया, फिर उसके बाद ये करेक्ट आंसर ही सही क्यों है, तो भारतीय न्याय संहिता में इसे कैसे डिफाइन किया गया है, पर्पस क्या है इसे डिफाइन करने का, कौन से सेक्शन में लिखा है, ताकि आप लोगों की लर्निंग भी इंप्रूव हो। पर्पस ये नहीं है कि सिर्फ मॉक टेस्ट देना है, पर्पस ये है कि मुझे जब एग्जामिनेशन में जाना है तो मैं अच्छे से जा पाऊं। वो आप लोगों ने मूवीज देखी होंगी तो आपने देखा होगा भाई भाग मिल्खा भाग में वो बार-बार रेस में दौड़ रहा है रोज, क्यों? ताकि वो एक सेकंड अपना कम कर सके, वो एक सेकंड के लिए लगातार मेहनत करता रहता है। इसी तरीके से एक जुडिशियल एस्पिरेंट प्री के क्वेश्चन लगातार लगाता रहता है ताकि मेरा एक पर्टिकुलर क्वेश्चन और सही हो जाए और मैं कट ऑफ के दायरे में आ जाऊं। आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा कि यार एक नंबर से रह गया, दो नंबर से प्री रह गया। ये जो एक एक नंबर की मेहनत आप लोग कर रहे हो ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये इंपॉर्टेंट तब और हो जाती है जब आपको करेक्ट आंसर की रीजनिंग ना पता हो। जब करेक्ट आंसर की रीजनिंग पता चलती रहेगी तो आप लोगों की तैयारी और भी ज्यादा स्ट्रांग होगी, आप लोगों की तैयारी औरों से बेहतर होगी। इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए एक स्पेशल टेस्ट सीरीज तैयार की है। भाई फिर से आप लोगों को दिखा देता हूं, ये स्पेशल टेस्ट सीरीज की डेट देख लीजिए, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर से। भाई बातें तो बहुत हो गई, अब ज्वाइन करने का इसे तरीका क्या है, तो मैं बोलूंगा बहुत ही आसान है ज्वाइन करने का तरीका आप लोगों से। देखो पूरी डिटेल मेंशन है, ये नंबर भी मेंशन है आप लोगों के सामने, बस इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है, बस इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है। और क्वेश्चन भी आप लोगों से 125 पूछे जा रहे हैं, 125 मार्क्स के हैं, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, 100 नंबर हर क्वेश्चन एक नंबर का है। तो इस क्यूआर कोड को बस स्कैन करना है, कल से टेस्ट स्टार्ट हो रहा है। भाई ये क्यूआर कोड आप लोगों के लिए मैं बड़ा कर देता हूं ताकि आप लोग इसे स्कैन कर सको। भाई ये पूरी स्क्रीन पर मैंने लगा दिया है क्यूआर कोड, ताकि आप लोग इसे स्कैन करके अपना टेस्ट दे सको। और मैं आप लोगों से बोलूंगा आप लोग भी मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आप लोगों को वो टेस्ट कैसा लगा, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट है। अगर आज तक आप Unacademy पर नहीं है एनरोल्ड तो इसे स्कैन करेंगे तो आप लोगों से पहले एक फॉर्म भरवाया जाएगा और फिर उसे आप दे पाएंगे। अगर ऑलरेडी आप Unacademy एप्लीकेशन यूजर हैं तो आप लोगों को यहाँ कुछ नहीं करना, सीधा वो आप लोगों को टेस्ट पर लेकर चला जाएगा। तो मैं आप सब लोगों से बोलूंगा आप लोग टेस्ट जरूर दीजिएगा। बस स्कैन कर रहा है एनरोलमेंट के लिए। वापस से आप लोगों को बता दूं कि भाई टाइमिंग 10 से 12 की है। सिविल और criminal law complete test series है आप लोगों के लिए, फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी बिल्कुल नए लॉस के साथ, मतलब पुराना घिसा पिटा कोई नहीं है, ऑप्शन क्वेश्चन, और साथ में मैंने बताया आप लोगों की तैयारी को स्ट्रॉन्ग करने का डबल तरीका, यानी कि क्वेश्चन आंसर और उसकी एक डिटेल्ड रीजनिंग आप लोगों को मिलने वाली है। भाई full length mock test series है तो ज्वाइन जरूर कीजिएगा। ऑल द बेस्ट। और आप सब लोग मुझे इस वीडियो में अपने मार्क्स जरूर बताइएगा कि आप लोगों के मार्क्स कैसे आए हैं। और अगर आप लोगों को अपनी तैयारी में कोई डिफिकल्टी आती है, आपको लग रहा है कि भाई एमपी का पेपर मैं देने जाऊंगा तो मैं कट ऑफ में नहीं आ पाऊंगा, मेरे मार्क्स कम आ रहे हैं, तो मुझे कैसे इंप्रूव करना चाहिए, मैं उस एक मार्क्स के लिए, उस एक क्वेश्चन के लिए और आगे क्या पढ़ लूं और आगे क्या मेहनत कर लूं जिससे मेरा पेपर निकल जाए। तो अगर आप लोग ऐसी स्ट्रेटजी और ऐसी तैयारी से करना चाहते हैं तैयारी, तो पहले इस टेस्ट सीरीज को दे लीजिए और अगर कोई कमी रह जाए तो यहां मुझसे कांटेक्ट कर लीजिए। भाई मैं आप लोगों के लिए हमेशा अवेलेबल हूं ताकि आप लोग अपने judiciary के सफर को और भी आसान बना पाए। तो guys all the best, test जरूर दीजिएगा। Thank you.